Hello everyone, thanks to support us and welcome to our channel Aryan classes. जी हाँ दोस्तों, अगर किन्हीं ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो ज़रूर से ज़रूर कर ले और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करे, जिससे कि हमारा दिन प्रतिदिन आने वाला वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे और आपको आपकी परीक्षाओं में मदद करे। आप अपने लक्ष्य को ज़रूर प्राप्त करें। तो चलिए आज हम जानते हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक solar system के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। जैसे सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? तो सौर मंडल में कुल आठ ग्रह हैं। सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पिंड को क्या कहते हैं? सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पिंड को ग्रह कहते हैं। किसी ग्रह के चारों ओर घूमने वाले पिंड को क्या कहते हैं? तो किसी ग्रह के चारों ओर घूमने वाले पिंड को उपग्रह कहते हैं। ग्रहों की गति के नियम का पता किसने लगाया था? तो ग्रहों की गति के नियम का पता केपलर ने लगाया था। अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? अंतरिक्ष में कुल 89 तारामंडल हैं। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। सौरमंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सौरमंडल का जन्मदाता सूर्य को कहा जाता है। कौन से ग्रह सूर्य के चारों ओर दक्षिणावर्त घूमते हैं? तो ये हैं शुक्र और अरुण। ये दोनों सूर्य के चारों ओर दक्षिणावर्त घूमते हैं। निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत किस ग्रह पर है? तो निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत मंगल ग्रह पर है। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा क्या कहलाता है? ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा अभिनव तारा कहलाता है। सौरमंडल की खोज किसने की? सौरमंडल की खोज कॉपरनिकस ने की। प्राचीन भारतीय सूर्य को क्या मानते थे? तो प्राचीन भारतीय सूर्य को एक ग्रह मानते थे। सूर्य कौन सी गैस का गोला है? सूर्य हाइड्रोजन और हीलियम दोनों मिलाकर बना हुआ है, इसलिए सूर्य को हाइड्रोजन और हीलियम गैस का गोला कहा जाता है। सूर्य के मध्य भाग को क्या कहते हैं? सूर्य के मध्य भाग को प्रकाश मंडल कहते हैं। किस देश में अर्धरात्रि को सूर्य दिखाई देता है? जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे है। किस देश में अर्धरात्रि को सूर्य दिखाई देता है? आंसर होगा नॉर्वे।
सूर्य से गति की दूरी को क्या कहा जाता है? सूर्य से ग्रह की गति को दूरी क्या कहा जाता है? हमारा आंसर होगा उपसौर। उपसौर सूर्य से ग्रह की दूरी को कहा जाता है। सूर्य के धरातल का तापमान लगभग कितना है? तो सूर्य के धरातल का तापमान लगभग 6000 डिग्री सेल्सियस है। मध्यरात्रि का सूर्य किस क्षेत्र में दिखाई देता है? मध्यरात्रि का सूर्य आर्कटिक क्षेत्र में दिखाई देता है। सूर्य के रासायनिक संगठन में हाइड्रोजन का कितना प्रतिशत है? तो सूर्य के रासायनिक संगठन में हाइड्रोजन इकहत्तर प्रतिशत है। कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? तो सूर्य के निकट सबसे ग्रह बुध है। बुध ग्रह सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो बुध ग्रह सूर्य का एक चक्कर लगाने में अट्ठासी दिन का समय लेता है। सूर्य से सबसे दूर कौन सा ग्रह है? तो जैसा कि आप देख रहे हैं, सूर्य के सबसे नज़दीक बुध था और सूर्य के सबसे दूर में वरुण है। कौन से ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे है। कौन से ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है? तो बुध और शुक्र, ये दो ऐसे ग्रह हैं जिनके एक भी उपग्रह नहीं है। कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? तो वो है बुध। किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? पृथ्वी की बहन कहलाने वाला ग्रह है शुक्र। पृथ्वी का उपग्रह कौन है? जी हाँ दोस्तों, पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है। पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर कितने दिन में लगाती है? तो पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटा अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड में लगाती है, जिसके कारण लीप वर्ष होता है, जिसमें 29 दिन का फरवरी महीना हो जाता है। पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? क्योंकि पृथ्वी में जल की उपस्थिति होती है, जिसके कारण इसे नीला ग्रह कहा जाता है। लगभग तीन चौथाई इसमें जल भरा हुआ है।
किस उपग्रह को जीवाश्म ग्रह कहा जाता है? तो जीवाश्म ग्रह के नाम से चंद्रमा ग्रह जाना जाता है। पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग देख सकते हैं? जब भी हम लोग जैसे पूर्णिमा हो गया, पूर्णिमा में अगर हम लोग देखते हैं चाँद को तो वो पूरा दिखाई देता है, तो वो पूरा सिर्फ हम लोग उसका एक भाग ही देख सकते हैं, हम लोग उसका दूसरा भाग नहीं देखते हैं, मतलब कि 50 प्रतिशत। लेकिन पृथ्वी से चंद्रमा का अधिकतम सत्तावन प्रतिशत भाग देख सकते हैं हम लोग। उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा है? उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन 21 जून का होता है। किस तिथि को रात और दिन दोनों बराबर होते हैं? यह डेट है 21 मार्च और 22 सितंबर। इन दोनों तिथि को रात और दिन बराबर बराबर होते हैं। सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय कितना है? तो सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय 1011 वर्ष का है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है? जी हाँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है? आंसर है ओलिम्पस मेसी। अरुण ग्रह की खोज कब हुई? तो अरुण ग्रह की खोज सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हुई। पृथ्वी द्वारा सूर्य की एक परिक्रमा को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी द्वारा द्वारा सूर्य की एक परिक्रमा को सौर वर्ष कहते हैं। पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन का क्या कारण है? पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन का कारण पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी होती है। प्लूटो ग्रह की मान्यता कब समाप्त की गई? प्लूटो ग्रह की मान्यता 24 अगस्त 2006 को समाप्त कर दी गई। चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा कितने समय में लगाता है? जी हाँ, चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा 27 दिन 8 घंटे में लगाता है। ज्वार भाटा की स्थिति में सबसे अधिक प्रभाव किसका होता है? तो ज्वार भाटा की स्थिति में सबसे अधिक प्रभाव चंद्रमा का होता है। ज्वार भाटा किसके कारण होता है? ज्वार भाटा होने का कारण है सूर्य और चंद्रमा के अपकेंद्र और आकर्षण बल के कारण।
चंद्र ग्रहण कब होता है? तो ये पूर्णिमा को होता है। सूर्य ग्रहण कब होता है? तो ये अमावस्या को होता है। कौन सा खगोलीय पिंड को रात की रानी कहा जाता है? जी हाँ, यह है चंद्रमा। चंद्रमा एक ऐसा खगोलीय पिंड है जिसे रात की रानी कहा जाता है। नंगी आंखों द्वारा किस ग्रह को देख सकते हैं? तो नंगी आंखों द्वारा हम सभी शनि ग्रह को देख सकते हैं। यूरेनस की खोज किसने की? यूरेनस की खोज हर्शेल ने की। सूर्य ग्रहण का क्या कारण है? इसका कारण है चंद्रमा के सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाने के कारण सूर्य का दिखाई न देना, जिसे हम लोग सूर्य ग्रहण कहते हैं। चंद्र ग्रहण कैसे होता है? तो जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तो पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है, जिससे चंद्रमा दिखाई नहीं देता है और हम लोग उसे चंद्र ग्रहण कहते हैं। सौंदर्य का देव किस ग्रह को कहा जाता है? तो यह ग्रह है शुक्र। शुक्र को ही सौंदर्य का देव कहा जाता है। पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूर कब होती है? इसका आंसर होगा चार जुलाई। चार जुलाई को पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूर होती है। पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट कब होती है? तो यह है तीन जनवरी। तीन जनवरी को पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमती है? पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। रात और दिन होने का क्या कारण है? रात और दिन होने का कारण है कि पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना। भूकक्ष तल पर भू अक्ष का झुकाव कितना होता है? तो यह झुकाव साढ़े छियासठ डिग्री का होता है। सूर्य सौर मंडल का केंद्र है और पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। यह पर, यह पता सर्वप्रथम किसने लगाया था? तो जी हाँ, इसका पता सर्वप्रथम कॉपरनिकस ने ही लगाया था। सर्वप्रथम पृथ्वी की त्रिज्या किस वैज्ञानिक ने नापी? इंपॉर्टेंट है कि पृथ्वी की त्रिज्या किस वैज्ञानिक ने मापी। आंसर है इरेटोस्थनीज ने।
पृथ्वी की तरह किस ग्रह पर जीवन की संभावना है? तो मंगल ग्रह एक ऐसा ग्रह है जिस पर पृथ्वी की तरह ही जीवन का संभावना है। बृहस्पति ग्रह की खोज किस वैज्ञानिक ने की? तो बृहस्पति ग्रह की खोज गैलीलियो ने की। कौन सा ग्रह हरा प्रकाश उत्सर्जित करता है? तो यह ग्रह है वरुण। सी ऑफ ट्रंकलिटी यह कहाँ स्थित है? तो सी ऑफ ट्रंकिलिटी चंद्रमा पर स्थित है। चंद्रमा से प्रकाश को पृथ्वी तक पहुँचने में कितना समय लगता है? तो दो सेकंड से भी कम समय लगता है। किस आकाशीय पिंड को पृथ्वी पुत्र कहा जाता है? तो यह आकाश पिंड है चंद्रमा। हैली धूमकेतु का आवर्त काल कितना होता है? तो हैली धूमकेतु छिहत्तर वर्ष का आवर्त काल होता है। मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य सूर्य की परिक्रमा करने वाले पिंडों को क्या कहते हैं? तो मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य जितने भी पिंड होते हैं जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं, इन्हें क्षुद्र ग्रह के नाम से जाना जाता है। पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाई, कौन सा भाग दिखाई देता है? तो जी हाँ, पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय हमें सूर्य का किरीट भाग दिखाई देता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.